सुशान सिंग रादपूत केस में सल्मान खान का बयान दर्ज किया जाएगा इस तरह की खबरे जो है कल से काफी चर्चा में है और कई जगा शायद आपने देखे भी होगी लेकिन इस खबर के पीछे का सच क्या है मैं ही नकुमावत आपको फिल्विंडो को बताऊंगी तरसर आपने देखा होगा बहुत जगा की सल्मान का बयान दर्ज किया जाएगा फिल्म विंडो के पास भी ये खबर आई थी लेकिन फिल्म विंडो कभी भी कोई भी खबर बिना confirmation के आपके पास नहीं लेकर आता है और इसलिए आज तक एक भी हमारी ऐसी खबर नहीं है जो गलत साबित हुई हो आप लोगों के बहुत सारे emotions जुड़े हुए हैं इस case के साथ हाला कि मैं आपको सल्मान की खबर का भी सच बताती हूँ उसके पीछे लोगों ने बहुत सारी imaginary theories भी लगाई कि जो social media पर चल रहा था सूरज के साथ connection इसके लिए उसकी जाच होगी रेशमा शेटी ने बयान में उनका नाम लिया है इसलिए उनकी जाच होगी या फिर ये भी आया कि सल्मान ने अपने production house की एक film में से उसको निकाल दिया था इस तरह कि सारी imaginary theories आपने सुनी होगी इस तरह कि किसी भी theory में कोई भी ऐसा valid point नहीं है और अब मुंबई पुलिस ने, DCP ने खुद इस बात को confirm किया है कि सल्मान खान की इस case में जाच नहीं होगी जैसा कि फिल्मिंडो आपको पहले ही बता चुका है कि इस case को अब दो हफतों में मुंबई पुलिस wrap up करने वाली है शेखर कपूर का इन परसर में जो बयान लिया जाना है वो बाकी है परिवार के एक सदस्य से मीतू से मुंबई पुलिस मिलना चाती है और forensic report का जो इंतजार हो रहा है उस चीज का इंतजार हो रहा है इसके अलावा जो है इसको लेकर अभी ऐसा कोई बड़ा update नहीं आया है और आज जो है उनके family की करीबी ने इस बात को उठाया है कि उनको fingerprints का भी proof चाहिए हाला कि मुझे लगता है जो forensic report जो दो हफ्तों में आने वाली है जिसको body report भी होता है और एक जो है मैंने आपको बताया था कि किसना से जो उनके घर में समान मिला है उसके fingerprints का report होता है वो द सल्मान खान का बयान दर्च किया जाएगा इस खबर के पीछे कोई भी सच्चाई नहीं है तो जो लोगे सोच रहे हैं कि सल्मान का बयान दर्च किया जाएगा मैं आपको बता देती हूं कि मुंबई पुलिस ने भी इस बात को खारिश कर दिया है कि सल्मान खान को नहीं ब पता चले और जो खबरे सही और सटीक हो